नमस्कार आप सभी का GS Magnet के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो साथियों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, बिहार में जो बिहार_पुलिस भर्ती 2023 इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे सीटों के लिए आई है, इसका जो आपका एग्जाम है, एग्जाम शुरू होने जा रहा है 24 सितंबर से, ठीक है। 24 सितंबर से आपका एग्जाम शुरू होने जा रहा है। अब आपके पास काफ़ी कम समय बच गया है, यानी कि जो आपका 24 सितंबर का जो डेट है, काफ़ी आपके एग्जाम से कम समय बचा है। और देखिए, इसी एग्जाम को टारगेट करते हुए हम लोग जो भी इम्पोर्टेंट प्रश्न है, सारे प्रश्नों को हम लोग प्रैक्टिस सेट के माध्यम से, क्वेश्चन बैंक के माध्यम से टॉपिक वाइज हम लोग कवर कर रहे हैं। तो देखिए, इस सेशन में, यानी कि यह जो सेशन है आपका लाइव मोड में चलेगा, ठीक है। और इस लाइव सेशन में हम लोग जो ज्ञान बिंदु जी एस एकेडमी माननीय रौशन आनंद सर का जो ऑफलाइन क्लास टेस्ट है, देखिए ऑफलाइन क्लास टेस्ट के प्रश्नों को हम लोग सॉल्व करेंगे। और देखिए, आप सभी लोग ईमानदारी पूर्वक सेशन को अटेम्प्ट कीजिए। सभी लोग कमेंट में अपना अपना आंसर बताइए। लास्ट में आप सभी लोग अपना स्कोर भी बता दीजिएगा, ताकि हमको पता चल सके कि आप कितना स्कोर कर पाए, ठीक है। तो चलिए हम लोग अपने सेशन को शुरू करते हैं। सेशन शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बगल वाली घंटी को दबा दीजिए, ताकि कोई भी वीडियो बिहार_पुलिस से संबंधित इस चैनल पे अपलोड किया जाए, यूट्यूब के द्वारा आपको नोटिफिकेशन आसानी से आपके फ़ोन पे प्राप्त हो जाए और आप उस सेशन को देख करके जो भी वीडियो है उससे लाभ उठा सके, ठीक है। बगल वाले घंटी को दबा दीजिए ताकि कोई भी वीडियो बिहार_पुलिस से संबंधित इस चैनल पे अपलोड किया जाए तो यूट्यूब आपके फ़ोन पे उसका नोटिफिकेशन आसानी से पहुंचा सके, ठीक है। तो चलिए हम लोग अपने सेशन को शुरू करते हैं। और देखिए, आप लोग सेशन को लाइक जरूर एक कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत मेहनत करना पड़ता है एक सेशन को लाने में, ठीक है। चलिए हम लोग अपने पहले प्रश्न पे आते हैं और देखते हैं पहला प्रश्न आपसे पूछा क्या जा रहा है, ठीक है। चलिए, तो पहला प्रश्न आपके सामने है। इस प्रश्न का सही जवाब आपको लाइव चैट में बताना है। प्रश्न है, एक कोशिका के माइटोसिस के द्वारा कितने बार विभाजन से 256 कोशिकाएं बनेगी? चलिए इस प्रश्न का जवाब आप लोग जल्दी से बता दीजिए कि कितना बार विभाजन होगा। इससे पहले आप लोग ध्यान दीजिएगा कि माइटोसिस, माइटोसिस में जो है समसूत्री विभाजन होता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। समसूत्री विभाजन होता है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। और समसूत्री विभाजन के साथ साथ एक कोशिका के विभाजन से दो संतति कोशिका बनता है। क्या बनता है? दो संतति कोशिका बनता है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। यानी कि पहली बार विभाजन से पहली का दोगुना बनता है, इसी तरह दोगुना बनते जाता है, ठीक है। देखिए 256 पूछा है, बनने में कितना बार विभाजन होगा, तो ध्यान दीजिए पहली बार विभाजन से दो कोशिका बनेगा और दूसरी बार विभाजन से यानी कि इस दो का दोगुना चार बनेगा। तीसरी बार विभाजन से देखिए यहाँ पर चार का दोगुना आठ, इसी तरह आप लोग देख लीजिए 256 जाने में कितना बार विभाजन होगा, ठीक है। तो आठ का दोगुना सोलह हो जाएगा, ठीक है। सोलह का विभाजन होगा तो देखिए कितना बन जाएगा, ध्यान दीजिएगा आप लोग, यानी कि बत्तीस बन जाएगा, और बत्तीस के विभाजन से चौंसठ, और चौंसठ के विभाजन से ध्यान रखिएगा एक सौ अट्ठाईस, और एक सौ अट्ठाईस के विभाजन से कितना बन जाएगा, दो सौ छप्पन बन जाएगा। तो देखिए दो सौ छप्पन में कुल कितना बार विभाजन हुआ है, तो है देखिए एक बार हुआ है, दो बार हुआ है, तीन बार हुआ है, चार बार हुआ है, पाँच बार हुआ है, छः बार हुआ है, सात बार हुआ है और आठ बार हुआ है। ठीक है, कुल कितनी बार विभाजन हुआ है, आठ बार विभाजन हुआ है। तो देखिए अब आपके प्रश्न का आंसर निकल ही गया होगा, कुल कितनी बार, आठ बार विभाजन हुआ है। ऑप्शन नंबर ए में आठ दिया गया है, आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, चलिए दो नंबर प्रश्न है, गोल्जी कार्य का प्रमुख कार्य क्या है। देखिए गोल्जी कार्य का प्रमुख कार्य आप सभी को बताना है। इससे पहले आप लोग ध्यान दीजिएगा, गोल्जी यानी कि इस गोल्जी की खोज किसने किया था, यानी कि गोल्जी का या गोल्जी बॉडी का खोज किसने किया था, तो कैमिलो गोल्जी का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, कैमिलो गोल्जी का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, कैमिलो गोल्जी ने गोल्जी का यानी कि गोल्जी बॉडी का खोज किया था। ठीक है, और ध्यान दीजिए इस प्रश्न के लिए सही जवाब जो लोग भी ऑप्शन डी बता रहे हैं स्राव, आपका जवाब बिल्कुल सही है। ठीक है, यानी कि दो नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर तीन नंबर, लाइसोसोम में पाए जाने वाला वह एंजाइम जिसमें जीव द्रव्य को घुला देने या नष्ट कर देने की क्षमता होती है, क्या कहलाता है। देखिए उस एंजाइम का नाम आपसे पूछ लिया गया है, आप लोग पढ़े होंगे तो ध्यान दीजिए इस प्रश्न के लिए सही जवाब जो लोग भी ऑप्शन डी बता रहे हैं, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम आपका बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, यहीं पे आपसे पूछा जाता है, देखिए यहीं पे आपसे पूछा जाता है कि लाइसोसोम की खोज किसने किया था, तो ध्यान रखिएगा डी डोवे के द्वारा लाइसोसोम का खोज किया गया था। कब किया गया था, तो उन्नीस सौ अंठावन आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, उन्नीस सौ अंठावन आप लोग ध्यान रखिएगा। और इस लाइसोसोम से एक और बात बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको ध्यान रखना होगा आपको, ध्यान रखिएगा, आत्महत्या की थैली लाइसोसोम को ही कहा जाता है। ठीक है, देखिए प्रश्न पूछा गया था कि आ, लाइसोसोम में पाया जाने वाला वह एंजाइम जिसमें जीव द्रव्य को घुला देने या नष्ट कर देने की क्षमता होता है, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम कहलाता है। ऑप्शन नंबर डी आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है चार नंबर, कोशिका कला वर्णात्मकता परागम्य होती है क्योंकि, किस कारण से होता है आपको बताना है परागम्य। तो देखिए इस प्रश्न के लिए जवाब आपको लाइव चैट में बताना है, और जो लोग भी इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल सही है। यानी कि यह कोशिका अणुओं के अंदर या बाहर की ओर संचलन कोशिका में से होने देती है, जबकि अन्य अणुओं के संचलन को रोक दिया जाता है किसके द्वारा, परागम्य के द्वारा। ठीक है, तो आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। पांचवा नंबर प्रश्न है, बायोप्सी संबंधित है, बायोप्सी किससे संबंधित है आपको बताना है। तो देखिए बायोप्सी पूछा गया है, ध्यान रखिएगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, परिरक्षण के लिए ऊतकों को शरीर से अलग करने से। ठीक है, और देखिए आप लोग का भी जवाब ऑप्शन नंबर सी ही आ रहा है, इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, छठवां नंबर प्रश्न है, शारीरिक अंगों में गति के लिए जिम्मेदार ऊतक बताना है। देखिए जिम्मेदार ऊतक आपसे पूछ लिया गया है, क्या होगा इस प्रश्न का सही जवाब आप लोग बताइए। तो देखिए छः के लिए जो लोग भी जवाब ऑप्शन बी बता रहे हैं, पेशीय ऊतक, आपका जवाब बिल्कुल सही है, यानी कि पेशीय ऊतक हो जाएगा शारीरिक अंगों में गति के लिए क्या है, जिम्मेदार है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा। यही तंत्रिका ऊतक से पूछ लिया जाए प्रश्न तो ध्यान रखिएगा, सूचना का स्थानांतरण बॉडी में किसके द्वारा होता है, तंत्रिका ऊतक के द्वारा होता है। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। वही पूछा जाता है रक्त किस प्रकार का ऊतक है, ध्यान रखिएगा तरल संयोजी ऊतक है। और रक्त का पीएच मान कितना होता है, 7.4 होता है। रक्त क्या है, क्षारीय होता है, ठीक है। तो आप लोग इतना प्रश्न से ध्यान रखिएगा बात को, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर पूछा गया है 7 नंबर, टेंडन का निर्माण होता है। टेंडन का निर्माण कहाँ होता है या किससे होता है आपको बताना है। तो देखिए टेंडन के निर्माण से प्रश्न है, ध्यान रखिएगा, यानी कि श्वेत तंतुमय ऊतक से किसका निर्माण होता है, टेंडन का। जो लोग भी ऑप्शन ए बता रहे हैं इस प्रश्न का सही जवाब बिल्कुल सही है, ठीक है। अगला प्रश्न है 8 नंबर, निम्नलिखित में किस प्रकार के ऊतक शरीर की सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं? किस प्रकार के ऊतक शरीर के सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं आपको बताना है। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए ध्यान रखिएगा, उपकला ऊतक, ठीक है, उपकला ऊतक आपके इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर 9 नंबर जो प्रश्न है आपके सामने, पुराने पेड़ को जब काटा जाता है तो बीच का केंद्रीय भाग जो मजबूत, घना तथा गहरे कत्थई रंग का होता है उसे क्या कहते हैं? चलिए बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो देखिए इस प्रश्न के लिए काफी लोग जवाब बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी। देखिए ऑप्शन नंबर डी ही आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा, सीरियल, ड्यूरामेन, हृदय कास्ट, ठीक है, इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, ये तीनों हो जाएगा जो ऑप्शन नंबर डी में देखिए इसमें से सभी दिया गया है। अगला प्रश्न है 10 नंबर, मुर्गियों को होने वाला हैजा का कारण क्या है? हैजा का कारण मुर्गियों में जो होता है इसका कारण बताना है। देखिए ऑप्शन बी ध्यान रखिएगा, विषाणु जो लोग बता रहे हैं वायरस आपका सही जवाब है, ऑप्शन नंबर बी विषाणु की वजह से मुर्गियों में क्या होता है, हैजा रोग होता है। अगला प्रश्न है 11 नंबर, साल्क टीका निम्नलिखित में से किस व्याधि से संबंधित है? किससे संबंधित है साल्क टीका आपको बताना है। तो देखिए ऑप्शन बी आप लोग ध्यान रखिएगा, पोलियो से संबंधित हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर 12 नंबर, जीवाणु से संबंधित निम्न कथनों में कौन सही है? जीवाणु से संबंधित कौन सा कथन सही है आपको बताना है। चलिए बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा। तो देखिए अधिकांश जीवाणु विविध पोषी होते हैं किंतु कुछ स्वपोषी भी होते हैं। ऑप्शन सी हो जाएगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है 13 नंबर, नाइट्रोजन अस्थिरीकरण में निम्नलिखित में से कौन सी फसल सहायक है? कौन सी फसल सहायक है आपको बताना है।
देखिए फसल आपसे पूछ लिया गया है, ध्यान रखिएगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर यानी कि सी हो जाएगा। तेरह के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा फली। लेकिन देखिए आपके प्रश्न में ऑप्शन अगर चेंज कर दिया गया तो ध्यान रखिएगा दलहनी फसलें नाइट्रोजन स्थिरीकरण की प्रक्रिया में क्या करती है, मदद करती है। अगर दलहनी भी आपको दे देना तो ध्यान रखिएगा दलहनी फसल भी क्या होगा, सही होगा इस प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। लेकिन नहीं दिया गया तो फली आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है। तो अगला प्रश्न है चौदह नंबर, पांच जगत में कुल कितने जगत में से केवल एक कोशिकीय ही जीव शामिल है। देखिए इस प्रश्न को आप लोग पढ़ लीजिए और जल्दी से इस प्रश्न का जवाब बताइए कि क्या होगा। देखिए काफ़ी लोग ऑप्शन बी बता रहे हैं इस प्रश्न का सही जवाब, कुछ लोग ए बता रहे हैं। तो देखिए ए वाले आप गलत हैं, जो लोग भी इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी बता रहे हैं दो, आपका बिल्कुल सही जवाब है। यानी कि ध्यान रखिएगा मोनेरा जगत में केवल एक कोशिकीय जीव शामिल है और इसके साथ साथ प्रोटिस्टा भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। प्रोटिस्टा में भी एक कोशिकीय जीव शामिल है। तो मोनेरा और प्रोटिस्टा दो ऐसे जगत है जिसमें केवल एक कोशिकीय ही जीव शामिल है। ऑप्शन नंबर बी ध्यान रखिएगा इस प्रश्न का सही जवाब। पंद्रह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ग के शैवाल को समुद्री घास भी कहा जाता है? समुद्री घास किसे कहा जाता है आप सभी को बताना है, शैवाल से पूछा गया है। तो देखिए पंद्रह के लिए सही जवाब आप लोग जो लोग भी बता रहे हैं, देखिए डी तो नहीं होगा, डी का है बता रहे हैं आप, डी नहीं होगा यार। इस प्रश्न के लिए सही जवाब जो लोग भी ऑप्शन बी बता रहे हैं फियोफाइसी आपका बिल्कुल सही जवाब है। यानी कि पंद्रह के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, फियोफाइसी, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। देखिए उपयुक्त सभी देख करके मत लगा दीजिए सभी, ठीक है ना, ऑप्शन को अच्छे से पढ़िए। सोलह नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस एक जीव में संवहन ऊतक पाए जाते हैं? संवहन ऊतक किसमें पाया जाता है आपको बताना है। तो देखिए जो लोग भी इस प्रश्न के लिए काफ़ी लोग तो बी बता रहे हैं, बी कैसे होगा, नहीं होगा बी, पेनिसिलियम नहीं होगा। इसका सही जवाब हो जाएगा मर्सिलिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी मर्सिलिया, आप लोग ध्यान रखिएगा इस प्रश्न के लिए सही जवाब होगा, ठीक है। सत्रह नंबर प्रश्न है, बरगद का वैज्ञानिक नाम या वानस्पतिक नाम पूछा गया है। देखिए हम प्रैक्टिस सेट में कराए भी हैं बरगद का, आप लोगों का याद होगा तो आसानी से इस प्रश्न का सही जवाब बता सकते हैं। देखिए सत्रह के लिए सही जवाब का बात किया जाए तो काफ़ी लोग ऑप्शन ए बता रहे हैं, बिल्कुल आपका सही जवाब है। यानी कि इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, ए फाइकस बेंगालेसिस हो जाएगा इस प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। अठारह नंबर प्रश्न है, निम्न में से किसे लोयन फिश कहा जाता है? लोयन फिश किसे कहा जाता है आपको बताना है।
देखिए लोयन फिश का बात करें तो जो लोग भी ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं इस प्रश्न का सही जवाब काफ़ी लोग बता रहे हैं, बिल्कुल सही है। यानी कि टेरोइस बोलियंस को क्या कहा जाता है? लोयन फिश कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी आप लोग ध्यान रखिएगा इस प्रश्न के लिए सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए उन्नीस नंबर प्रश्न का सही जवाब बताइए कि क्या होगा। देखिए पर्ल आइस्टर में मोती कहाँ से बनता है? चार ऑप्शन आपके पास दिया गया है, आपको इस प्रश्न का सही जवाब लाइव चैट में बताना है। देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब क्या हो जाएगा? जो लोग भी ऑप्शन डी बता रहे हैं, ऑप्शन डी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। त्वचा में धसे किसी भी बाहरी कण के चारों ओर बने आवरण से क्या होता है? पर्ल आइस्टर मोती का निर्माण होता है। ऑप्शन नंबर डी ध्यान रखिएगा इस प्रश्न के लिए। बीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन अंडे देता है और सीधे बच्चे नहीं देता है? कौन अंडा देता है सीधा बच्चा नहीं देता है? चार ऑप्शन आपके पास दिया गया है, आपको इस प्रश्न का सही जवाब बताना है। देखिए अगर बात किया जाए कंगारू बच्चा देता है, वेल बच्चा देता है, से ही बात बच्चा देता है, लेकिन बच्चा पहले नहीं देता है, पहले अंडा देता है। एक किरणा का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए जो लोग भी बता रहे हैं बिल्कुल आपका सही जवाब है। ठीक है, इक्कीस नंबर प्रश्न है, लक्ष्य निर्धारण हेतु रडार तंत्र किसमें पाया जाता है? लक्ष्य के निर्धारण हेतु रडार तंत्र किसमें पाया जाता है? देखिए यहाँ पर तो ध्यान दीजिए, इक्कीस के लिए जो लोग भी जवाब चमगादड़ बता रहे हैं, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, बाईस नंबर प्रश्न है, कुछ रेगिस्तानी छिपकलियां अपने मल को शुष्क आकार में निष्कासित करती है, इससे किस प्रकार की मदद मिलती है? देखिए ऑप्शन चार दिया गया है, पढ़िए आप लोग ऑप्शन को और जल्दी से इस प्रश्न का आंसर बताइए। ठीक है, देखिए काफ़ी लोगों का आंसर आना शुरू हो चुका है और देखिए कुछ लोग तो ए बता रहे हैं, कुछ लोग डी बता रहे हैं। तो देखिए अगर बात कर लिया जाए बाईस के लिए सही जवाब का, तो ए वाले भी गलत है, बी वाले भी गलत है। ठीक है, आपके लिए सही जवाब हो जाएगा आपके इस प्रश्न का जीवों का पर्यावरण के अनुसार अनुकूलन, जो लोग भी सी ऑप्शन बता रहे हैं इस प्रश्न के लिए सही जवाब हो जाएगा। तेईस नंबर प्रश्न है, यदि किसी व्यक्ति का पित्ताशय निकाल दिया जाए तो उस व्यक्ति में किसका पाचन नहीं हो पाएगा? देखिए पित्ताशय यानी कि पित्त निकाल दिया जाए तो किसका पाचन नहीं होगा? तो ध्यान दीजिए वसा का पाचन नहीं होगा। ऑप्शन नंबर बी जो लोग भी बता रहे हैं इस प्रश्न का सही जवाब बिल्कुल सही है आपका। ठीक है, देखिए चौबीस नंबर प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिया गया है, चार ऑप्शन दिया गया है। देखिए यहाँ पर पूछा गया है कि पहला कथन पढ़िए आप लोग, यह मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। दूसरा कथन है, इसका रस एक विशेष प्रकार की कोशिकाओं से स्रावित होता है तथा क्षारीय होता है। और तीसरा कथन है, इसके रस को पूर्ण पाचक रस कहा जाता है।
उपयुक्त विशिष्ट गुण किसका है? किसका है यह तीनों गुण जो कथन में बताया गया है? तो देखिए ऑप्शन सी ध्यान रखिएगा, अग्नाशय का तीनों गुण हो जाएगा। मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? अग्नाशय ही है, ठीक है, आप लोग ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन सी हो जाएगा आपके इस प्रश्न का सही। चलिए तो अगला प्रश्न है 25 नंबर, प्रश्न को पढ़ लीजिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन देखिए दिया गया है, यहाँ पर सीरीज में करके आपको आंसर बताना है, ठीक है, यानी कि कौन कौन से ऑप्शन सही है कौन गलत है। देखिए अगर बात कर लिया जाए 25 नंबर प्रश्न का तो आप लोग ध्यान रखिएगा 25 नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। देखिए अग्नाशयी रस में पाए जाते हैं, कौन कौन पाए जाते हैं? तो कार्बोक्सी पेप्टिडेज पाया जाता है और लाइपेज पाया जाता है, यही दोनों पाया जाता है अग्नाशयी रस में। ऑप्शन डी में दिया गया है एक और दो, आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा। 26 नंबर प्रश्न है, दांतों को अच्छी प्रकार से सफाई नहीं करने पर दांतों पर बनने वाला एक स्थायी परत क्या कहलाता है? क्या कहलाता है आप सभी को बताना है। तो देखिए इस प्रश्न के लिए जो लोग भी जवाब ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं, दंत प्लाक बिल्कुल आपका सही जवाब है, ठीक है। 26 के लिए सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा। 27 नंबर प्रश्न है, विटामिन बी सिक्स कमी से पुरुष में कौन सा रोग होता है? देखिए बी सिक्स बार बार इसका रासायनिक नाम बताया है, जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका नाम छाप दीजिए रासायनिक, ठीक है, यानी कि बी सिक्स का रासायनिक नाम बताना है आप लोगों को, मैं बहुत बार बता चुका हूं, हर एक प्रैक्टिस सेट में इससे प्रश्न रहता है, ठीक है। देखिए पुरुष में पूछा है कौन सा रोग होता है, तो ध्यान रखिएगा पुरुषों में जो रोग होता है ऑप्शन नंबर डी को ध्यान रखिएगा, अरक्तता होता है, ऑप्शन नंबर डी दिया गया है, ठीक है। चलिए 28 नंबर प्रश्न है, मानव आहार में पॉलिश किए चावल के उपयोग से निम्नलिखित में से कौन सा रोग हो जाता है? रोग पूछा गया है, देखिए रोग बताना है आप सभी को, तो ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा, बेरी बेरी रोग होता है। अब बेरी बेरी रोग किसके कमी से होता है यह भी आप लोग बता दीजिए, काफी बार इस प्रश्न को हम बताए हैं, काफी इजी प्रश्न है। 29 नंबर, विटामिन सी का रासायनिक नाम, तो ध्यान रखिएगा एस्कॉर्बिक एसिड बताए ही है, ऐसा बात नहीं है कि नहीं बताए, ठीक है। अगला प्रश्न है 30 नंबर, विटामिन क्या है? विटामिन क्या है आप सभी को बताना है। देखिए अगर विटामिन का बात कर लिया जाए तो ध्यान रखिएगा जो लोग भी ऑप्शन ए बता रहे हैं कार्बनिक पदार्थ आपका बिल्कुल सही जवाब है। 30 के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है, देखिए यहाँ पर 31 नंबर, भारत का वह कौन सा स्थान है जहां बंगाल की खाड़ी अरब सागर तथा हिंद महासागर में मिलती है? चलिए बताइए कौन सा है। तो देखिए इस प्रश्न के लिए सही जवाब क्या होगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपके एग्जाम में यह प्रश्न देखने को मिल सकता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए ध्यान रखिएगा कन्याकुमारी, ठीक है, कन्याकुमारी आप लोग ध्यान रखिएगा।
बत्तीस नंबर प्रश्न है, देखिए यहाँ पर भारत के निम्नलिखित राज्यों को उनके भौगोलिक क्षेत्र के घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। घटते क्रम यानी कि सबसे अधिक, उससे कम, उससे कम और सबसे कम क्या हो जाएगा, लास्ट में हो जाएगा। तो क्षेत्रफल में सबसे बड़ा कौन है, राजस्थान है, ठीक है। उसके बाद कौन सा आता है, तो ध्यान रखिएगा उसके बाद जो आता है यानी कि आपका महाराष्ट्र आता है, उसके बाद कर्नाटक और लास्ट में तमिलनाडु। तो प्रथम नंबर पर होगा राजस्थान, और राजस्थान दूसरा पर महाराष्ट्र, तीन कर्नाटक और तमिलनाडु दूसरा। तो देखिए सीरीज को जब सजाइएगा घटते क्रम में तो ऑप्शन सी आ जाएगा। जो लोग भी बता रहे हैं सी, आपका बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। तैंतीस नंबर प्रश्न है, देख लीजिए निम्नलिखित में से कौन सा ज्वालामुखी सक्रिय है। सक्रिय ज्वालामुखी आपको बताना है। देखिए सक्रिय ज्वालामुखी के बारे में अगर आपसे पूछ लिया गया है तो ध्यान रखिएगा जो लोग भी आप बैरन द्वीप बता रहे हैं इस प्रश्न का सही जवाब बिल्कुल आपका सही है, यानी कि ऑप्शन ए वाले क्या है, सही जवाब है आपका, ठीक है। और आप लोग ध्यान रखिएगा बैरन द्वीप जो है अंडमान निकोबार का सबसे पूर्वी द्वीप है, ठीक है, पूर्वी द्वीप आप लोग ध्यान रखिएगा। आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए और देखिए अगला प्रश्न क्या है आपके सामने। अगला प्रश्न है चौंतीस नंबर, भारत के देशांतरीय विस्तार में लगभग कितने डिग्री का अंतर है। देखिए अंतर पूछा गया है, ये भी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तीस डिग्री आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन बी जो लोग भी बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है आपके प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। पैंतीस नंबर प्रश्न है, भारत की स्थलीय सीमा रेखा इसकी तटीय सीमा रेखा से कितनी है। इस प्रश्न को भी हम कराए हुए हैं, ज्योग्राफी वाले स्पेशल सेशन में आप जा करके देख लीजिए। दो गुनी है, ऑप्शन ए को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर छत्तीस नंबर क्या है, सूची एक को सूची दो से मिलाना है। देखिए एक तरफ दिया गया सूची वन और एक तरफ सूची दो दिया गया है। दक्कन ट्रैप बताइए, दक्कन ट्रैप का संबंध किससे हो जाएगा। तो देखिए अगर देखिएगा इस प्रश्न के लिए पढ़िएगा कि सही जवाब क्या हो जाएगा, तो दक्कन ट्रैप संबंधित हो जाएगा किससे, क्रिटेशियस आदि नूतन, ठीक है, क्रिटेशियस आदि नूतन यानी कि ए का तीन हो जाएगा। देखिए दो ऑप्शन ए और बी में दिया गया है, बाकी ये दो ऑप्शन को काट दीजिए सी और डी को, ठीक है। पश्चिमी घाट का बात किया जाए, ठीक है, पश्चिमी घाट का अगर बात किया जाए तो पश्चिमी घाट का संबंध किससे हो जाएगा, बी का, यानी कि उत्तर नूतन, ऑप्शन ए। तो बी के लिए क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो बी के लिए क्या हो जाएगा, देखिए एक, ऑप्शन नंबर बी में ही दिया गया है। आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। जो लोग भी बता रहे हैं आपका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी। सैंतीस नंबर प्रश्न है, भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक विशाल भूखंड था जिसे कहते हैं। यह प्रश्न बिहार_पुलिस में पूछा जा चुका है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो देखिए सैंतीस के लिए सही जवाब ऑप्शन डी गोंडवाना लैंड का है, ऑप्शन नंबर डी आप लोग ध्यान रखिएगा। अड़तीस नंबर प्रश्न है, लघु हिमालय स्थित है, लघु हिमालय किन हिमालय के बीच में स्थित है आपको बताना है।
तो देखिए लघु हिमालय का बात कर लिया जाए तो ध्यान रखिएगा शिवालिक और महान हिमालय का बीच कौन सा हिमालय है? लघु हिमालय है। ऑप्शन बी जो लोग भी बता रहे हैं इस प्रश्न के लिए सही जवाब बिल्कुल आपका सही है, ठीक है। उनतालीस नंबर प्रश्न है, चट्टानों के विकास को कलमानुसार व्यवस्थित कीजिए। कलमा अनुसार व्यवस्थित कीजिए, यानी कि पहले कौन सा है उसके बाद कौन सा है। तो अक्रियन हो जाएगा पहला, अक्रियन क्या हो जाएगा पहला, आप लोग ध्यान रखिएगा, अक्रियन आपका पहला हो जाएगा। उसके बाद धारवाड़ आता है, उसके बाद कुडप्पा आता है, लास्ट में विंध्य क्रम की चट्टानें आता है। तो देखिए किसके ऑप्शन में लास्ट में दो दिया गया है, तो एक ही ऑप्शन ए है जो लास्ट में दो दिया गया है, ठीक है। ऑप्शन ए बताने वाले आपका बिल्कुल सही जवाब है उनतालीस नंबर प्रश्न का, ठीक है। चालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन कथन सही नहीं है? कौन सा कथन सही नहीं है आपको बताना है। देखिए सही कथन नहीं पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। हिमालय का पहाड़ी भाग भारत का सबसे पुराना भूखंड है, नहीं, यह क्या है, बिल्कुल गलत है, ठीक है। ऑप्शन ए भारत के तटीय भाग में संकरे मैदान मिलते हैं, यह सही है। भारत के उत्तरी भाग में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, यह भी सही है। डी वाला मालाबार पठार अरावली और विंध्य के बीच है, यह भी सही है। बाकी ऑप्शन सी क्या है, गलत है इसके लिए, जो लोग भी बता रहे हैं सी बिल्कुल सही है आपका जवाब, ठीक है। इकतालीस नंबर प्रश्न है, पिटली द्वीप जहां मनुष्य का आवास नहीं है तथा वहां एक पक्षी अभ्यारण्य है, भारत में यह किस जगह पर स्थित है? भारत का जगह आपसे पूछ लिया गया है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन बी जो लोग भी बता रहे हैं लक्षद्वीप समूह आपका बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। बयालीस नंबर प्रश्न है, पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट निम्न में से किस किन पहाड़ियों में आपस में मिलते हैं? किन पहाड़ी में आपस में मिलते हैं आपको बताना है। नीलगिरी पहाड़ी काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बिहार_पुलिस में पूछा भी गया है, ऑप्शन बी को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है तैंतालीस नंबर देख लीजिए, हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में बुग्याल शब्द किसको निरूपित करता है? बुग्याल शब्द किसको निरूपित करता है आपको बताना है। देखिए बुग्याल का अगर बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा उत्तराखंड में पाया जाता है। और तैंतालीस के लिए सही जवाब ऑप्शन सी ऊंचाई पर स्थित घास के मैदान को बुग्याल, ठीक है, कहा जाता है। चौवालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी पर्वत श्रेणियां कश्मीर हिमालय के अंतर्गत आती है? कश्मीर हिमालय के अंतर्गत कौन कौन आती है? देखिए कश्मीर पूछ लिया गया है तो ध्यान रखिएगा आप लोग, इनमें से सभी जास्कर, पीर पंजाल, लद्दाख, काराकोरम, ठीक है, यह सब किसके अंतर्गत आता है? तो कश्मीर हिमालय के अंतर्गत आता है। ऑप्शन डी आप लोग ध्यान रखिएगा। चौवालीस के लिए सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा।
पैंतालीस नंबर प्रश्न है, कैलाश शिखर निम्न में से किस राज्य में स्थित है? कैलाश शिखर पूछा गया है ना, तो ध्यान रखिएगा कैलाश शिखर जो हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि मेघालय में स्थित है, ठीक है। चलिए छियालीस नंबर प्रश्न है, दामोदर नदी किसकी सहायक नदी है? दामोदर किसकी सहायक नदी है आपको बताना है, तो ध्यान रखिएगा हुगली की सहायक नदी क्या है? दामोदर है, ठीक है। सैंतालीस नंबर प्रश्न को पढ़िए, देखिए कथन दिया गया है और कारण दिया गया है। कथन और कारण को पढ़ लीजिए। कथन है प्रायद्वीपीय पठार तंत्र हिमालयी अपवाह तंत्र से पुराना है, और कारण है आर प्रायद्वीपीय नदियां प्रवाह में है तथा इन नदियों की घाटी चौड़ी तथा उथली हुई है। कूट दिया गया है, कौन सा सही है? आप थोड़ा सा इस प्रश्न पे टाइम दीजिए और इसको सॉल्व करने का प्रयास कीजिए। तो देखिए ऑप्शन ए जो लोग भी बता रहे हैं सही जवाब है आपका। ए और आर दोनों सही है, लेकिन आर ए की व्याख्या करता है, ठीक है। आर जो है ए की क्या करता है? व्याख्या करता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। यानी कि प्रायद्वीपीय नदियां प्रवाह अवस्था में है तथा इन नदियों की घाटी चौड़ी होती है, क्योंकि प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र हिमालयी अपवाह तंत्र से क्या है? पुराना है। ऑप्शन ए हो जाएगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। अड़तालीस नंबर प्रश्न है, देखिए यहाँ पर सिंधु नदी तंत्र में शामिल नदियों का उत्तर से दक्षिणी और सही क्रम बताना है, उत्तर से दक्षिण बताना है। तो ध्यान रखिएगा उत्तर से दक्षिण हो जाएगा आपका झेलम चिनाब रावी सतलज, झेलम चिनाब रावी सतलज, आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन सी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। उनचास नंबर प्रश्न देख लीजिए, निम्नलिखित में देखिए निम्नलिखित में से भारत में किस नदी का अपवाह तंत्र सबसे बड़ा है? भारत में किसका बड़ा है? तो गंगा, आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए। जो लोग भी बता रहे हैं ऑप्शन ए, 2525 किलोमीटर इसकी लंबाई है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए हो जाएगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न 50 नंबर है और इस सेशन का लास्ट प्रश्न है, क्योंकि 50 प्रश्न का ही टेस्ट सर लिए थे क्लास में। ध्यान रखिएगा निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए सही सुमेलित नहीं पूछ लिया गया है, ऑप्शन डी को आप लोग, सॉरी डी नहीं बी को ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिएगा। रिहंद बांध के नदी पर नहीं है, ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा रिहंद बांध मध्य प्रदेश में रेणुका नदी पर बनाया गया, ठीक है, रेणुका नदी पर बनाया गया है, आप लोग ध्यान रखिएगा। नहीं पूछा है, गलत कथन पूछा है, ऑप्शन बी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। रिहंद बांध के नदी पर नहीं, रेणुका नदी। वही दुलहस्ती चिनाव नदी, पंचट बांध दामोदर नदी, टिहरी बांध भागीरथी नदी, ठीक है। नहीं पूछा है, ऑप्शन बी वाले सही है आपका बिल्कुल जवाब। चलिए तो इस सेशन का 50 प्रश्न कंप्लीट हुआ। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न था, क्लास टेस्ट के प्रश्न थे, इस बात को ध्यान रखिएगा, यानी कि क्लास टेस्ट के ये प्रश्न थे, ठीक है। तो चलिए आप लोग कमेंट में बता दीजिए कि आपके तैयारी के साथ साथ कितना स्कोर आप 50 में कर पाए हैं, ठीक है। कटअप हम 48 रखे हुए हैं इसका, ठीक है, चूँकि इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पढ़ा हुआ ही प्रश्न है, ठीक है। तो कमेंट में बता दीजिए कि आपका स्कोर कितना हो पाया है।
ठीक है, इस सेशन में। और सेशन कैसा लगा हमें कमेंट करके बता दीजिए, ठीक है। ये तो सेशन को समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं अगले सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।